हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर you में। दोस्तों आज का वीडियो Gossner College Ranchi के लिए है और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं यूजी एडमिशन से रिलेटेड कुछ बातें जो आपने थंबनेल में भी देख ही लिया होगा। और अगर आपने थंबनेल में अभी तक नहीं देखा तो चलिए मैं आगे इस वीडियो में बता दूंगा, आप सभी को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते चलना ताकि इस तरह का हेल्पफुल वीडियो और साथ ही साथ Gossner College Ranchi से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। ठीक है, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे या फिर नहीं मालूम तो मैं बता दूं कि गोस्सनर कॉलेज एक अल्पसंख्यक कॉलेज है और ranchiuniversity के अंतर्गत आने वाले जितने भी अल्पसंख्यक कॉलेज हैं सभी में लगभग दो महीने के बाद एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। आप सभी को मालूम होगा कि दस मई से ही ranchiuniversity में जितने भी कॉलेजेस हैं सभी में एडमिशन स्टार्ट हो चुका था, लेकिन अभी दो महीने के बाद जो है जितने ranchiuniversity के अल्पसंख्यक कॉलेज है सभी में एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। लेकिन गोस्सनर कॉलेज में एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई होना इन सभी अल्पसंख्यक कॉलेजों से पहले स्टार्ट हो चुका है, वो भी कॉलेज के वेबसाइट के थ्रू। और अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कॉलेज के वेबसाइट के थ्रू से रेगुलर कोर्सेज में फॉर्म अप्लाई कर भी दिया होगा। लेकिन दोस्तों अब मैं आप सभी को बता दूं कि ranchiuniversity जो है अब फैसला किया है कि जितने भी अल्पसंख्यक कॉलेज है सभी chancellorportal के थ्रू से अपना स्टूडेंट्स का एडमिशन लेंगे। और ऐसे में एक अल्पसंख्यक कॉलेज होने के नाते गोस्सनर कॉलेज को भी chancellorportal के थ्रू से ही एडमिशन लेना पड़ेगा। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि उनका क्या होगा जिन्होंने कॉलेज की वेबसाइट से पहले ही फॉर्म अप्लाई कर लिया है। तो दोस्तों आप सभी को घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप सभी को इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि जिन्होंने कॉलेज की वेबसाइट से फॉर्म अप्लाई कर लिया है उनको अब क्या करना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अभी तक जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है फॉर्म उनको क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको chancellorportal में चले जाना है और वहाँ से अपना आईडी वगैरह बना करके वहाँ पे फॉर्म अप्लाई करना है। उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, चैनल पे वो वीडियो मिल जाएगा। और साथ ही साथ आपको इस वीडियो के आई बटन में भी उस वीडियो का लिंक दिखाई दे रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हो कि कैसे अप्लाई करना है। ठीक है, उसके बाद ही भरना ताकि जो भी मिस्टेक होने की चांसेस है वो कम हो जाए। ठीक है, लेकिन मैं बात करूँ जिन्होंने कॉलेज की वेबसाइट से ही फॉर्म अप्लाई कर लिया है वो स्टूडेंट्स अब क्या करेंगे, चलिए मैं उनको बताता हूं कि क्या करना है। तो देखिए बात ऐसा है कि जिन्होंने पहले ही कॉलेज की वेबसाइट से फॉर्म अप्लाई कर लिया है उनको फिर से chancellorportal के थ्रू से फॉर्म अप्लाई करना ही पड़ेगा। लेकिन अब आप ज़रूर सोच रहे होंगे कि जो पहले फॉर्म अप्लाई कर लिए हैं और उस समय जो हमने एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट किया है उसका क्या होगा। तो इसका भी आंसर है मेरे पास। देखिए बात ऐसा है, अभी chancellorportal से आपको फॉर्म अप्लाई करना ही पड़ेगा और इसमें जो एप्लीकेशन फ़ी होगा वो भी पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, और जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और उसके बाद एडमिशन होगा तो जो एडमिशन फ़ी होगा उस एडमिशन फ़ी का टोटल में जो एप्लीकेशन फ़ी होगा जो आपने पेमेंट किया है उसको एडजस्ट किया जाएगा। मतलब कि जो भी आपका एप्लीकेशन फ़ी रहा होगा उसको माइनस किया जाएगा। ठीक है, तो इतना सा बात आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं साथ में यह भी बता दूं कि ये जो बातें हैं ये सभी खुद से मैं नहीं कह रहा हूँ। ठीक है, ये सभी कॉलेज से पता चली है, तो इसलिए मैं आप सभी को ये चीज़ें बता रहा हूँ। और ध्यान रखिए अगर ऐसा नहीं होगा तो इसकी गारंटी मेरी नहीं है। ठीक है, जो कुछ भी पता चला है कॉलेज से और वही चीज़ें जो है मैं आपको बता रहा हूँ। और साथ ही जिनको Gossner college ranchi में एडमिशन लेना ही है तो उनको तो ये सब करना ही पड़ेगा। तो इसलिए अब आप बिंदास जो है chancellorportal में जाइए और अपना जो है फॉर्म अप्लाई कीजिए, ठीक है, चाहे आपने पहले फॉर्म अप्लाई कर लिया है या फिर नहीं किया है। तो I hope आप सभी को ये सभी बातें जो है समझ में आ गई होंगी। तो इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो, क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहां से Telegram ग्रुप को ज्वाइन करके आप वहां पर भी जो है हमसे अपना प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।